हेलो दोस्तों, वेलकम टू ELECTRONIC STUDY। स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों यहाँ पर आपके इस यूपी स्कॉलरशिप से रिलेटेड आपके आई, आ, एक न्यूज़ है। लिखा हुआ है 5.51 लाख छात्रों का डाटा जो है वो संदेह के दायरे में। ऐसे में मैं आपको बता दूं, काफ़ी ज़्यादा संख्या में छात्रों के जो डेटा है वो आपके संदेह में आए हैं। संदेह में मतलब आप समझ रहे हो जिसके सस्पेक्ट दिखा रहे हैं। और ऐसे में मैंने आपसे बोला था कि उस सस्पेक्ट को कैसे आप हटवा सकते हो अगर आपने फॉर्म सही तरीके से भरा है तो। कुछ ऐसे हैं जो आपका सरकारी या गवर्नमेंट जॉब में रहते हुए भी आप समझ रहे हो, और जो आय सीमा है जो इनकम की, उतना उससे ज़्यादा होते हुए भी जितना उन्होंने मांगा है 2 लाख या जो भी है, और फिर भी उन्होंने अगर स्कॉलरशिप भरा है तो ऐसे में उन सभी के डेटा जो है वो सस्पेक्ट में गए हैं। ऐसे में उनका जो डेटा है वो पूरी तरीके से खारिज कर दिया जाएगा। क्या कुछ बातें हैं उसके बारे में हम यहाँ पर बात कर लेते हैं। लिखा हुआ है कि छात्रवृत्ति एवं शुल्क प्रतिपूर्ति योजना में रद्द होंगे लाखों आवेदन। इसमें है आपका इस कारण ऑनलाइन आवेदन में देखिए पिता का नाम, हाई स्कूल के रिकॉर्ड को लेकर के आय, देखिए यहाँ पर वन ऑफ द रीज़न में ये भी है, और जाति प्रमाण पत्र में गड़बड़ियाँ जो है मिलना है। मतलब अगर आपने जाति प्रमाण पत्र में गड़बड़ी की है, कुछ लोगों ने अपने पिता के नाम की अगर बात की जाए, हाई स्कूल के रिकॉर्ड, रिकॉर्ड को लेकर के अगर बात की जाए और आय में, इन सभी में जो है दिक्कतें देखने को मिली हैं। और ऐसे में इन सभी के लिखा हुआ है कि अभी तक सामान्य और अनुसूचित जाति के 5.51 लाख छात्रों का जो डेटा है वो संदिग्ध श्रेणी में डाला जा चुका है। इन पर अगले 5 दिनों के भीतर सभी जिला समाज कल्याण अधिकारियों से रिपोर्ट मांगी गई है। कहने का मतलब ये है, अगर आप 5 दिन के अंदर सही तरीके से आपका अगर सस्पेक्ट जो भी बता रहा है, अगर आप एप्लीकेशन लिख करके समाज कल्याण विभाग में उस प्रिंट के साथ में जो स्टेटस है करंट आपका, अगर आप सबमिट नहीं करते हो तो ऐसे में आपका डेटा जो एप्लीकेशन है वो सस्पेक्ट में जाएगा और आपकी स्कॉलरशिप नहीं आने वाली है। बाकी इसमें आप देख पा रहे होंगे कि 2 लाख व अनुसूचित जातीय परिवारों को 2.5 लाख देखिए भरपाई कर रहे हैं। किसी भी गड़बड़ी को रोकने के लिए पीएफएमएस सॉफ्टवेयर से प्रत्येक विद्यार्थी के डाटा की जांच कराई जा रही है। और इसमें आप देख पा रहे होंगे कि जो भी बैंक खाता में गड़बड़ी मिलने पर या जो भी चीज़ें इसमें आ रही हैं वो तुरंत उनकी जांच हो रही है यहाँ पे कि क्या-क्या होगा। सबसे बड़ी चीज़ मैं आपको बता दूं, इसमें लिखा हुआ है कि 23.70 लाख छात्रों का जो डाटा है वो ओके है यहाँ पे, ठीक है। ओके मतलब इनकी पूरी संभावना है, कब तक स्कॉलरशिप आने की संभावना है वो भी मैं आपको बता दूंगा। आते हैं इस वाले पॉइंट पर, लिखा है 2 लाख आवेदनों में गंभीर गलतियां, इसको आप पढ़िएगा। लिखा है कि छात्र एवं शुल्क भरपाई 26 जनवरी से पहले की जानी है। मैंने आपको बताई थी डेट कि 25 से 26 जनवरी से पहले ही जो है भरपाई की जाएगी। इसीलिए जिला समाज कल्याण अधिकारियों को डा-, संदिग्ध डाटा पर 20 जनवरी तक अंतिम निर्णय लेना होगा। अभी समय कम है तो 20 जनवरी तक जो भी सस्पेक्ट आ रहे हैं उनको वो हटाएंगे। आप उससे पहले कुछ कर सकते हैं तो आप कर लीजिए एप्लीकेशन वगैरह दे करके, अगर आपको लगता है आप पूरी तरीके से सही हैं तो। अदरवाइज़ वो सस्पेक्ट में जाएगा और ऐसे में जो शुल्क भरपाई की बात है वो फिर आपका नहीं हो पाएगा।
बाकी इन्फॉर्मेशन आप यहाँ से डिटेल में देख सकते हैं, न्यूज़पेपर आपके सामने है ये। तो ये थी जानकारी आपके स्कॉलरशिप से रिलेटेड। उम्मीद करते हैं कि सारी चीज़ें आपको यहाँ पर समझ में आई होंगी। कुछ और आपके अगर सवाल हैं तो आप कमेंट में लिख सकते हो, उसके बारे में भी हम एक वीडियो के माध्यम से या फिर आपको जवाब दे करके बात कर लेंगे। मिलते हैं एक और वीडियो में। Thanks for watching.